हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे hiccups में यूज होने वाली medicine के बारे में। यानी कि जब घरेलू उपाय से हिचकी में आराम ना हो और हिचकी लंबे समय तक हो तो उस समय पर वह कौन सी medicine दी जाती है जिससे कि hiccups को कंट्रोल किया जा सकता है, यानी कि हिचकी को बंद किया जा सकता है। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहले जान लेते हैं कि यह हिचकी क्यों होती है और यह क्या होती है। दोस्तों, यह हमारे एब्डोमेन में डायफ्राम की मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन इरेगुलर हो जाने की वजह से hiccups होती है। यानी कि ज़्यादातर केसेस में यह दो या चार बार होती है, लेकिन कभी-कभी यह लगातार एक घंटा या दो घंटा या इससे ज़्यादा भी हो सकती है। तो उस समय पर एलोपैथी medicine का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन दोस्तों, एलोपैथी medicine से पहले कुछ घरेलू उपाय करने चाहिए जिससे कि यह हिचकी आराम से बंद हो जाती है। तो दोस्तों, कुछ मिनट की हिचकियाँ खुद ही ठीक हो जाती है, लेकिन अगर हिचकियाँ बहुत लंबे समय तक हो तो उस समय पर यह घरेलू उपाय करने चाहिए। इसमें सबसे पहला है ठंडा पानी पीना चाहिए और ठंडा पानी के गरारे किए जाने चाहिए और बर्फ़ का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसना चाहिए जिससे कि माइंड डिस्टर्ब हो और हिचकी आनी बंद हो जाए। और दोस्तों, ठंडे पानी को आगे की ओर झुककर एक घूंट पीना चाहिए। और दोस्तों, अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट टिप्स के बारे में। गहरी सांस ले और सांस को रोक कर रखे जब तक रुका जा सके। और दोस्तों, मुंह और नाक को बिल्कुल बंद करना चाहिए जिससे कि ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाए और जिसकी वजह से माइंड डिस्ट्रैक्ट हो जाता है, यानी कि मरने का ख्याल या फिर अलग-अलग ख्याल आने लगते हैं, तो उस वजह से माइंड डिस्टर्ब हो जाता है। इसकी प्रक्रिया को तीन से चार बार दोहराया जा सकता है और यह भी बहुत अच्छी है, मैंने खुद आजमाई है, इससे भी हिचकी बंद हो जाती है। और दोस्तों, नेक्स्ट टिप है, इसमें एक चम्मच शुगर मुंह में लेकर पाँच सेकंड तक मुंह में रखें और फिर एक गिलास पानी से उसको गटक जाए, जिससे कि हमारी वेगस नर्व स्टिमुलेट हो जाती है और hiccups बंद हो जाती है। और दोस्तों, अब बात कर लेते हैं जब घरेलू उपाय से आराम ना हो तो उसमें एलोपैथी ट्रीटमेंट क्या दिया जाना चाहिए। दोस्तों, इसमें सबसे पहली सिरप आती है आर आई डी, जो कि anaesthetic with anti acid suspension होता है, जिससे कि हमारी hiccups बंद हो जाती है। और दोस्तों, इसकी जगह पर हम सिरप एसिकेन भी दे सकते हैं। यह दो चम्मच दिन में तीन बार या चार बार दी जा सकती है। और दोस्तों, इसके अलावा इसमें टैबलेट दी जाती है ड्रोटिन डी एस, जो कि ड्रोटावरिन एटी एम जी होता है। यह सुबह शाम दी जाती है ताकि hiccups की वजह से जब पेट में दर्द रहता है, तकलीफ रहती है, तो उसको यह ख़त्म कर देती है। और दोस्तों, इसके साथ में मसल रिलैक्सेंट टैबलेट दी जाती है जो कि लियोफेन के नाम से आती है। इसमें baclofen ten M G salt होता है जो कि सुबह शाम दी जा सकती है। और दोस्तों, जब इस टैबलेट और सिरप से आराम ना हो तो फिर हमें इंजेक्शन का सहारा लेना चाहिए। इसमें सबसे पहला इंजेक्शन आता है ड्रोटिन टू एम एल, जिसमें साल्ट होता है ड्रोटावरिन हाइड्रोक्लोराइड फोर्टी एम जी, जो कि इंट्रामस्कुलर और इंट्रावेनस दोनों तरह दिया जा सकता है।
और दोस्तों इसमें नेक्स्ट इंजेक्शन है मेगाटिल, जिसमें क्लोरप्रोमाजाइन होता है। यह 50 mg के स्ट्रेंथ में आता है, जो कि 2 ml की वायल में आता है। दोस्तों यह ज़्यादातर मांसपेशियों में लगाया जाता है, यानी कि इंट्रामस्कुलर दिया जाता है। और दोस्तों इसके साथ में टैबलेट क्लोजिन यानी कि क्लोरप्रोमाजाइन टैबलेट दी जाती है, जो कि सुबह शाम दी जाती है। तो दोस्तों इन सभी टैबलेट से और इंजेक्शन से तुरंत आराम लग जाता है और हिचकी बंद हो जाती है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो से थोड़ी भी नॉलेज मिली है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much watching for my video.